गाइस, अगर हम किसी भी सिचुएशन को डिस्क्राइब करना चाहते हैं या फिर किसी भी एक्शन को डिस्क्राइब करना चाहते हैं तो हमारे जो vocabulary words होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इसी की वजह से मैं अपनी वीडियोस में ज़्यादातर vocabulary words लाता भी रहता हूँ। आज के इस वीडियो में भी मैं टोटल 25 vocabulary words के बारे में बात करूँगा, साथ में इनकी meaning के साथ सिनोनिम्स के बारे में बात करूँगा, एंटोनिम्स के बारे में बात करूँगा और रियल लाइफ से रिलेटेड दो दो एग्जाम्पल्स के बारे में बात करूँगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले मैं बात करूंगा प्रोफिशिएंट। प्रोफिशिएंट इसको एक एडजेक्टिव के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसको हम किसी पर्सन के लिए बोल सकते हैं कि कोई पर्सन है वो किसी विशेष काम में निपुण है या फिर कुशल है। तो जैसे एग्जांपल है, my friend is proficient in two languages, मतलब मेरा जो दोस्त है वो दो भाषाएं बहुत ही अच्छी तरीके से जानता है। या फिर आप बोल सकते हैं मेरा दोस्त दो भाषाओं में बहुत कुशल है या फिर निपुण है। My friend is proficient in two languages. एक और एग्जाम्पल है, he is proficient English speaker, मतलब किसी पर्सन के बारे में आप बात करते हुए ऐसे कह रहे हैं कि वो अंग्रेजी बहुत ही अच्छे तरीके से बोल लेता है। या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं कि वो अंग्रेजी का एक कुशल वक्ता है। He is a proficient English speaker. Next हमारा वर्ड है पार्डन। पार्डन इसको एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है किसी पर्सन को उसकी गलती के लिए क्षमा देना या फिर उसको माफ़ी देना। तो जैसे एग्जांपल है, I can never pardon her for the things whatever she said, मतलब जो कुछ भी चीज़ें उसने कही हैं मैं उन सारी चीज़ों के लिए उसको कभी माफ़ी नहीं दे सकता या फिर उसको कभी क्षमा नहीं दे सकता। I can never pardon her for the things whatever she said. एक और एग्जाम्पल है, she asked my pardon for taking so much time, बहुत ज़्यादा समय लेने के लिए उसने मुझसे क्षमा मांगी। She asked my pardon for taking so much time. Next हमारा एक वर्ड है क्रैंकी। क्रैंकी इसको एक एडजेक्टिव के रूप में यूज़ कर सकते हैं। कोई पर्सन है जो चिड़चिड़ा है, तो जैसे एग्जांपल है, she was cranky after I rebuked her, मतलब जब मैंने उसे डांटा या फिर मैंने उसकी डांट फटकार लगाई उसके बाद वो चिड़चिड़ी हो गई थी। She was cranky after I rebuked her. एक और एग्जांपल है, I was little cranky after travelling for eight hours, मतलब आठ घंटों की यात्रा करने के बाद या फिर आठ घंटों की यात्रा के बाद मैं थोड़ा सा चिड़चिड़ा हो गया था। I was little cranky after travelling for eight hours. Next हमारा वर्ड है ऑनवर्ड। इसको हम एक एडवर्ब के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं और एक एडजेक्टिव के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है आगे की तरफ। तो जैसे एग्जांपल है, what is your onward plan, मतलब आप किसी से पूछ रहे हो कि तुम्हारा आगे का प्लान क्या है या फिर तुम्हारा आगे का विचार क्या है। What is your onward plan. एक और एग्जांपल है, you should move onward forgetting all the things happen in the past. यहाँ पर ऑनवर्ड इसका मतलब ये होगा कि जो कुछ भी पास्ट में हुआ है उन सारी चीज़ों को भुलाकर तुम्हें आगे की तरफ बढ़ना चाहिए। You should move onward forgetting all the things happen in the past.
नेक्स्ट हमारा एक वर्ड है फ्रॉट। इसको एक एडजेक्टिव के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है कि कोई चीज़ है वो खतरे से भरी हुई है या फिर परेशानी से भरी हुई है। तो जैसे एग्जांपल है, I boarded a bus from Delhi but my journey was fraught with difficulties because bus was full of passengers. इसका मतलब ये होगा कि मैंने दिल्ली से एक बस पकड़ी, लेकिन जो मेरी यात्रा थी वो परेशानियों से भरी हुई थी क्योंकि बस पैसेंजर से भरी हुई थी या फिर सवारियों से भरी हुई थी। एक और एग्जांपल है, there is no need to look so fraught. इसका मतलब ये होगा कि ज़्यादा परेशानियों से भरे हुए होने की ज़रूरत नहीं है या फिर ऐसा देखने की ज़रूरत नहीं है कि तुम बहुत ज़्यादा खतरे से भरे हुए हो या फिर बहुत ज़्यादा परेशानियों से भरे हुए हो। नेक्स्ट हमारा एक वर्ड है स्नूप। स्नूप इसको हम एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है किसी पर्सन की या फिर किसी चीज़ के लिए ताक झांक करना या फिर उसकी जासूसी करना। I caught him snooping on you around your room, मतलब मैंने उसको तुम्हारी जासूसी करते हुए तुम्हारे कमरे के आसपास देखा या फिर तुम्हारी ताक झांक करते हुए तुम्हारे कमरे के आसपास देखा। तो यहाँ पर इसका मतलब ये होगा कि तुम्हारे कमरे के आसपास मैंने उसको तुम्हारी जासूसी करते हुए पकड़ा या फिर उसको तुम्हारी ताक झांक करते हुए पकड़ा। I caught him snooping on you around your room. एक और एग्जाम्पल है, I think is snooping on you. मुझे लगता है कि वो तुम्हारी जासूसी कर रहा है या फिर वो तुम्हारी ताक झांक कर रहा है। I think he is snooping on you. Next हमारे वर्ड है क्रेव। क्रेव इसको हम एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है किसी चीज़ के लिए या फिर किसी पर्सन के लिए लालसा करना या फिर उसके लिए बहुत ज़्यादा तरसना। I was craving for momos so I went to fast food corner. तो यहाँ पर इसका मतलब ये होगा कि मैं मोमोज़ के लिए तरस रहा था या फिर मुझे मोमोज़ के लिए बहुत ज़्यादा लालसा हो रही थी, इसी की वजह से मैं फास्ट फूड कॉर्नर पर गया। I was craving for momos so I went to fast food corner. एक और एग्जाम्पल है, when he was speaking on the stage he was craving for the attention of people. इसका मतलब ये होगा कि जब वो स्टेज पर खड़े होकर बोल रहा था तो लोग उसकी बातें बिल्कुल भी नहीं सुन रहे थे या फिर उस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे थे। तो वो लोगों की अटेंशन के लिए या फिर लोगों के ध्यान के लिए तरस रहा था या फिर उसकी लालसा कर रहा था। When he was speaking on the stage he was craving for the attention of people. Next हमारा एक वर्ड है इवेंचुअली। इसको हम एक एडवर्ब के रूप में यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है आखिरकार या फिर अंत में। तो जैसे एग्जांपल है, eventually the sky cleared up and we could go back home. तो यहाँ पर इसका मतलब ये होगा कि आखिरकार आसमान साफ हो गया और हम घर वापस जा सके। Eventually the sky cleared up and we could go back home.
एक और एग्जाम्पल है, eventually she gave her stubborn in. तो यहाँ पर इसका मतलब ये होगा कि आखिरकार उसने अपनी जिद के आगे घुटने टेक दिए या फिर आखिरकार उसने अपनी जिद के सामने हार मान ली। Eventually she gave her stubborn in. Next हमारा वर्ड है एक्स्ट्रावेगेंट। तो यहाँ पर एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कोई चीज़ है जो बहुत ज़्यादा महंगी है या फिर कोई पर्सन है जो फिजूल खर्चीला है, उसके लिए भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे एग्जाम्पल है, don't buy both of the shirts, it would be extravagant. मतलब आप किसी से ऐसा कह रहे हो कि दोनों शर्ट्स को मत खरीदो, ये बहुत ज़्यादा फिजूल खर्चीला हो जाएगा या फिर ये बहुत ज़्यादा महंगा हो जाएगा। Don't buy both of the shirts, it would be extravagant. एक और एग्जाम्पल है, he is such an extravagant person. मतलब किसी पर्सन के बारे में आप ऐसा बोल रहे हो कि वो एक एक्स्ट्रावेगेंट पर्सन है, वो मतलब वो बहुत ज़्यादा खर्चीला पर्सन है या फिर फिजूल खर्चीला इंसान है, वो फालतू की चीज़ों में इधर उधर खर्चा करता रहता है। He is such an extravagant person. Next हमारा एक वर्ड है एम्ब्रेस। इसको हम एक वर्ब के रूप में यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है किसी को खुशी से गले लगा लेना या फिर किसी को खुशी से अपना लेना। तो जैसे एग्जाम्पल है, she kissed her baby and embraced before leaving for the office. मतलब वो ऑफिस के लिए जा रही थी तो ऑफिस को जाने से पहले उसने अपने बच्चे को खुशी से गले लगाया और उसको किस किया। She kissed her baby and embraced before leaving for the office. एक और एग्जाम्पल है, he met his wife after two months at airport and he embraced her. तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि उसने अपने पत्नी को दो महीनों के बाद एयरपोर्ट पर देखा तो उसने अपनी पत्नी को खुशी से गले लगा लिया। He met his wife after two months at airport and he embraced her. Next हमारा एक वर्ड है परसेप्शन। परसेप्शन इसको हम एक नाउन के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है कि किसी पर्सन का दृष्टिकोण या फिर किसी पर्सन की राय। तो यहाँ पर सिंपली इसका मतलब ये होगा। तो यहाँ पर सिंपली जैसे एग्जांपल है, When I visited this beautiful park, it changed my perception of the city. तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जब मैं इस ब्यूटीफुल पार्क में घूमा तो इसने इस शहर के बारे में मेरी जो राय थी या फिर मेरा दृष्टिकोण बदल दिया। When I visited this beautiful park, it changed my perception. एक और एग्जाम्पल है, what is your perception of this idea? मतलब इस विचार के बारे में आपकी क्या राय है या फिर इस विचार के बारे में आपका क्या दृष्टिकोण है। What is your perception of this idea? Next हमारा एक वर्ड है कॉम्प्रहेंशन। इसको हम एक नाउन के रूप में यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है किसी चीज़ को समझने की योग्यता या फिर किसी चीज़ को समझने की क्षमता। तो जैसे एग्जांपल है, he has no comprehension how difficult it is. मतलब उसे इस चीज़ को समझने की योग्यता नहीं है या फिर क्षमता नहीं है कि ये कितना डिफ़िकल्ट है या फिर ये कितना कठिन है।
He has no comprehension how difficult it is. एक और एग्जाम्पल है it is utterly beyond his comprehension, मतलब ये पूरी तरीके से उसकी समझने की योग्यता से परे है या फिर वो इसको बिल्कुल भी नहीं समझ सकता। It is utterly beyond his comprehension. Next हमारा एक वर्ड है वेल। इसको हम एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है किसी दुख की वजह से रोना या फिर किसी दर्द की वजह से रोना। She was talking to me on the phone and wailing, मतलब वो मुझसे फ़ोन पर बात कर रही थी और रो रही थी। मतलब किसी कोई दर्द वो मुझे सुना रही थी या फिर किसी दुख की वजह से वो रो रही थी और मुझसे बात कर रही थी। She was talking to me on the phone and wailing. एक और एग्जाम्पल है baby had stomach ache so he was wailing before reaching doctor. मतलब जो बच्चा है, बच्चे को पेट में दर्द हो रहा था तो वो डॉक्टर के पास पहुंचने से पहले बहुत ज़्यादा रो रहा था दर्द की वजह से। Baby had stomach ache so he was wailing before reaching the doctor. Next हमारा एक वर्ड है रंबल। इसको हम एक वर्ब के रूप में यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है गड़गड़ाना या फिर गड़गड़ की आवाज़ करना। तो जैसे एग्जांपल है I haven't eaten all the day so my stomach is rumbling, मतलब मैंने पूरे दिन कुछ भी नहीं खाया है तो इसी की वजह से मेरे पेट से गड़गड़ की आवाज़ आ रही है या फिर मेरा पेट गड़गड़ा रहा है। I haven't eaten all the day so my stomach is rumbling. एक और एग्जाम्पल है I heard low cloud rumbling last night. यहाँ पर इसका मतलब ये होगा कि मैंने कल रात बादलों की गड़गड़ाहट सुनी या फिर बादलों की गड़गड़ की आवाज़ सुनी। क्लाउड रम्बलिंग का मतलब यही होता है कि बादलों की गड़गड़ की आवाज़। नेक्स्ट हमारा वर्ड है जायंट। जायंट इसको हम एक एडजेक्टिव के रूप में यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है कि कुछ है जो बहुत ज़्यादा बड़ा है या फिर कुछ है जो बहुत ज़्यादा विशाल है। तो जैसे एग्जांपल है be careful forest is full of giant snakes. मतलब आप किसी को सावधान कर रहे हो कि सावधान रहो या फिर चौकन्ने रहो, ये जो जंगल है वो बड़े-बड़े सांपों से भरा हुआ है या फिर इस जंगल में बहुत सारे बड़े-बड़े सांप रहते हैं। Be careful forest is full of giant snakes. Bhim was a giant man with muscular body. तो यहाँ पर इसका मतलब ये होगा कि भीम की जो बॉडी थी वो बहुत ज़्यादा बड़ी थी या फिर विशाल थी और मस्कुलर बॉडी थी, मतलब हष्ट पुष्ट बॉडी थी। नेक्स्ट हमारा एक वर्ड है लेजर। इसको हम एक नाउन के रूप में यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है कि खाली समय, मतलब जब हम कुछ भी काम नहीं कर रहे होते हैं तो वो वाला खाली समय। तो जैसे एग्जांपल है what do you like to do in your leisure time. इसका मतलब ये होगा कि आप किसी से पूछ रहे हो तुम अपने खाली समय में क्या करना पसंद करते हो।
What do you like to do in your leisure time. एक और एग्जांपल है, I like to spend my leisure time with my parents. इसका मतलब ये होगा कि मैं अपना खाली समय अपने माता-पिता के साथ बिताना पसंद करता हूँ। I like to spend my leisure time with my parents. Next हमारा एक वर्ड है अटरली। इसका मतलब होता है पूरी तरह या फिर पूर्णतया। ये एक एडवर्ब है। तो जैसे एग्जांपल है, you look utterly ridiculous in this coat. इसका मतलब ये होगा कि तुम इस कोट में पूरी तरीके से मजाकिया लग रहे हो या फिर हास्यप्रद लग रहे हो। You look utterly ridiculous in this coat. एक और एग्जाम्पल है, इट्स अटरली इम्पॉसिबल, मतलब ये पूरी तरीके से असंभव है या फिर ये पूर्णतया असंभव है। It is utterly impossible. Next हमारा एक वर्ड है डंप। इसको हम एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है कि कोई रिश्ता किसी के साथ ख़त्म कर देना, या फिर इस एक अलग सेंस में भी इसको बोल सकते हैं कि कुछ लापरवाही के साथ फेंक देना, बिल्कुल जैसे हम उसकी केयर ही नहीं करते। तो यहाँ पर जैसे एग्जांपल है, don't dump your mobile like this, मतलब आप किसी से ऐसे कह रहे हो कि अपने मोबाइल को लापरवाही से ऐसे मत फेंको कि तुम उसकी बिल्कुल भी केयर नहीं करते। Don't dump your mobile like this. एक और एग्जांपल है, why did she dump you, मतलब उस लड़की ने तुम्हारे साथ रिश्ता अपना क्यों ख़त्म कर दिया या फिर तुम्हें ऐसा क्यों छोड़ दिया कि तुम उसके लिए कोई भी मायने नहीं रखते या फिर वो तुम्हारी बिल्कुल भी परवाह नहीं करती, ऐसे उसने तुम्हें क्यों छोड़ दिया। Why did she dump you. Next हमारा एक वर्ड है हीप। इसको हम एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है किसी चीज़ का ढेर लगाना। तो जैसे एग्जांपल है, don't heap your clothes like this, मतलब आप किसी से ऐसा कह रहे हो कि अपने कपड़ों का ऐसे यहाँ पर इधर उधर फैलाकर ढेर मत लगाओ। Don't heap your clothes like this. एक और एग्जांपल है, how will I find English book in this heap of books, मतलब इस किताबों के ढेर में मैं अंग्रेजी की बुक कैसे ढूंढ पाऊंगा या फिर अंग्रेजी की किताब कैसे ढूंढ पाऊंगा। How will I find English book in this heap of books. Next हमारा एक वर्ड है कंपेनियन। इसको हम एक एडजेक्टिव के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है साथी, जिसके साथ आप बहुत ज़्यादा समय बिताते हो या फिर इधर उधर घूमते हो, ऐसा साथी। तो जैसे एग्जांपल है, we have been close companion for several years, मतलब हम कई सालों से बहुत ही करीबी साथी हैं या फिर ऐसे साथी हैं जो ज़्यादातर समय हम एक साथ बिताते हैं या फिर इधर उधर जाते भी हैं तो बिल्कुल एक साथ जाते हैं, ऐसे कंपेनियन हैं हम कई सालों से। We have been close companion for several years. एक और एग्जांपल है, my dog has become my companion now. तो यहाँ पर इसका मतलब ये होगा, अब मैं ज़्यादातर समय अपने कुत्ते के साथ बिताता हूँ, इधर उधर जाता भी हूँ तो मैं अपने कुत्ते के साथ जाता हूँ, तो अब मेरा कुत्ता मेरा दोस्त बन चुका है। My dog has become my companion now. Next हमारा एक वर्ड है डिस्पाइस।
इसको हम एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है किसी से घृणा करना या फिर उससे नफ़रत करना। तो जैसे एग्जांपल है, I despise him, he is an egocentric person. मतलब मैं उस पर्सन से नफ़रत करता हूँ या फिर घृणा करता हूँ, वो एक ईगोसेंट्रिक पर्सन है या फिर एक घमंडी इंसान है। I despise him, he is an egocentric person. एक और एग्जाम्पल है, I can never forgive her to lie to me, I really despise her. मतलब मैं उसे मुझसे झूठ बोलने के लिए कभी माफ़ नहीं कर सकता, मैं उसे सच में नफ़रत करता हूँ या फिर घृणा करता हूँ। I can never forgive her to lie to me, I really despise her. Next हमारा एक वर्ड है इन्फ्यूरिएट। इसको हम एक वर्ब के रूप में यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है कि किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा किसी चीज़ से ही गुस्सा दिला देना या फिर कुछ करके किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा गुस्सा दिला देना। तो यहाँ पर एग्जाम्पल है, when she saw me with another girl she infuriated. मतलब यहाँ पर इसका ये होगा कि जब उसने मुझे किसी दूसरी लड़की के साथ देखा तो वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई या फिर इसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई। When she saw me with another girl she infuriated. एक और एग्जाम्पल है, I was infuriated by his late arrival. मतलब उसके देरी से आने की वजह से मैं बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया या फिर वो बहुत ज़्यादा देरी से आया तो इसकी वजह से इसने मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा दिला दिया। I was infuriated by his late arrival. Next हमारा एक वर्ड है टॉर्चर। इसको हम एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है कि कुछ जानकारी लेने के लिए किसी पर्सन से उसको अत्याचार करना या फिर उसको सताना या फिर कुछ करवाने के लिए उसको सताना या फिर उसके साथ अत्याचार करना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि police tortured criminal to get some information. मतलब कुछ जानकारी लेने के लिए पुलिस ने एक अपराधी को टॉर्चर किया या फिर उसको सताया या फिर उसके साथ अत्याचार किया। Police tortured criminal to get some information. एक और एग्जाम्पल है, she has been tortured to death. यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि एक लड़की के साथ अत्याचार किया और जब उसके साथ अत्याचार किया वो इतने हद तक किया कि उसकी मौत हो गई। She has been tortured to death. Next हमारा एक वर्ड है इनसिक्योर। इसको हम एक एडजेक्टिव के रूप में यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है कि कोई चीज़ है जो असुरक्षित है या फिर कोई पर्सन भी हो सकता है कि वो असुरक्षित है या फिर उसको किसी से खतरा है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है she feels lonely and insecure because she lives away from her family. यहाँ पर इसका मतलब ये होगा कि वो अकेला महसूस करती है और असुरक्षित महसूस करती है क्योंकि वो अपनी फैमिली से, अपने परिवार वालों से दूर रहती है। She feels lonely and insecure because she lives away from her family. एक और एग्जाम्पल है, she is very insecure about her looks.
इसको हम एक अलग सेंस में भी बोल सकते हैं कि एक ऐसा पर्सन है जो अपने आप पर विश्वास नहीं करने वाला है। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि वो अपने लुक्स को लेकर बहुत ज़्यादा इनसिक्योर है या फिर बहुत ज़्यादा असुरक्षित है। उसको अपने लुक्स को लेकर बहुत ज़्यादा विश्वास नहीं है कि वो कैसी लग रही है, या अच्छी लग रही है या फिर बुरी लग रही है, इस चीज़ को लेकर उसे विश्वास नहीं है। So that's it guys for this video. Guys अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख ली है तो मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट्स में टू फोर सेवन टाइप करके मुझे कमेंट करके बताइए, इससे मुझे पता चल जाएगा कि आपने वीडियो को लास्ट तक देखा है। अपने डाउट्स को, अपने वर्ड्स को मुझे कमेंट करिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you so much for watching this video. I will catch on the next video. Take care.